प्रश्न एक, इस्लाम का पहला स्तंभ क्या है? ए ज़कात, बी सलात, सी शहादा, डी सौम।
Five, four, three, two, one.
सही उत्तर सी शहादा। प्रश्न दो, कौन सा शहर इस्लाम में सबसे पवित्र माना जाता है? ए मदीना, बी यरूशलेम, सी मक्का, डी काहिरा।
Five, four, three, two, one.
सही उत्तर सी मक्का। प्रश्न तीन, इस्लाम की पवित्र पुस्तक कौन सी है? ए तौरात, बी बाइबल, सी कुरान, डी वेद।
Five, four, three, two, one.
सही उत्तर सी कुरआन। प्रश्न चार, मुसलमान किस महीने में उपवास करते हैं? ए रमजान, बी शाव्वाल, सी मुहर्रम, डी सफर।
Five, four, three, two, one.
सही उत्तर ए रमजान। प्रश्न पाँच, ज़कात का क्या अर्थ है? ए उपवास, बी तीर्थयात्रा, सी दान देना, डी प्रार्थना। सही उत्तर सी दान देना। प्रश्न छह, इस्लाम में अंतिम पैगंबर कौन थे? ए मूसा, बी ईसा, सी मुहम्मद, डी इब्राहिम।
Five, four, three, two, one.
सही उत्तर सी मुहम्मद।